आजकल ग्लोइंग स्किन के लिए लोग क्या कुछ नहीं करते हैं। ब्यूटी प्रोडक्ट से लेकर घरेलू नुस्खों तक हर कोई फेस ग्लो के लिए अक्सर प्रयास करता है। स्किन केयर में फेस वॉश करने से लेकर स्क्रबिंग और ब्लीच तक शामिल करना बहुत ज़रूरी है। हालांकि बहुत से लोग अपनी त्वचा को ब्लीच करने से डरते हैं, बल्कि स्किन की ब्लीचिंग और स्किन केयर रूटीन का हिस्सा होनी चाहिए। ब्लीच चेहरे से अनवांटेड स्पॉट्स, झाइयाँ और दाग धब्बे हटाने में मदद कर सकती है। जड़ी बूटियों वाली हर्बल ब्लीच त्वचा के लिए कमाल कर सकती है और कुछ ही दिनों में काया पलट सकता है। ग्लोइंग स्किन के लिए होममेड ब्लीच कई तरीकों से फ़ायदेमंद माना जाता है। न सिर्फ ये नेचुरल होता है, बल्कि इसके घर पर बनाना और इस्तेमाल करना भी आसान है। बहुत से लोग ग्लोइंग स्किन पाने के लिए उपाय तलाशते रहते हैं और सवाल करते हैं कि स्किन ग्लो कैसे बढ़ाएं या त्वचा को Chamakdaar कैसे बनाएं। अगर आप भी चेहरे की रौनक और चमक को बरकरार रखना चाहते हैं तो यहाँ हम आपको कुछ होममेड ब्लीच के बारे में बता रहे हैं जो आपके लिए चमत्कार हो सकते हैं। सबसे पहले आइए जानते हैं कि ब्लीच होता क्या है। स्किन ब्लीचिंग चेहरे पर चमक, काले दाग धब्बों को हल्का करके एक चमकदार स्किन पाने की प्रक्रिया है। इसके लिए क्रीम, साबुन और यहाँ तक कि कई रासायनिक यौगिकों का उपयोग किया जाता है। मेलानिन आपकी स्किन को प्राकृतिक चमक देता है। फेस ब्लीचिंग एजेंट आपकी त्वचा में मेलानिन पिगमेंट की मात्रा को कम करके इसको हल्का करने में काम करते हैं।
अब जानते हैं कि ये ब्लीचिंग एजेंट कैसे काम करती है। फेस ब्लीच एजेंट आपके त्वचा में मेलानिन को कम करने के लिए कई तरीकों से काम करते हैं। कुछ कंपाउंड टायरोसिनेज को रोकते हैं। ये एक एंजाइम है जो मेलानिन को कंट्रोल करता है। टायरोसिनेज को उसकी पूरी क्षमता तक पहुंचने से रोकते हैं या मेलानोसोम्स को या मेलानिन को आपकी त्वचा की अपर लेयर तक ले जाने से रोकते हैं। अब जानते हैं कि क्या ब्लीचिंग त्वचा के लिए अच्छी होती है। कॉस्मेटिक्स प्रोसीजर्स की तरह चेहरे को ब्लीच करने के भी अपने फ़ायदे और नुकसान होते हैं। अपनी त्वचा को ब्लीच करने के लिए प्राकृतिक चीज़ों का उपयोग करना अक्सर हानि रहित और यहाँ तक कि फ़ायदेमंद भी माना जाता है। हालांकि लंबे समय तक त्वचा के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए हाइड्रोक्विनोन एंड स्टेरॉइड्स जैसे त्वचा ब्लीचिंग कंपाउंड से बचना बेहतर है। अब मार्केट में बिकने वाला ब्लीच स्किन को कुछ समय के लिए तो निखार सकता है, लेकिन इससे काफ़ी नुकसान भी होता है। ऐसे में बेहतर होगा कि आप होममेड नेचुरल ब्लीच का इस्तेमाल करें। वैसे तो मार्केट में ऐसे कई ब्रांड्स हैं। मार्केट में बिकने वाला ब्लीच स्किन को कुछ समय के लिए तो निखार सकता है, लेकिन इससे काफ़ी नुकसान भी होता है। ऐसे में बेहतर होगा कि आप होममेड नेचुरल ब्लीच का इस्तेमाल करें। वैसे तो मार्केट में ऐसे कई ब्रांड्स हैं जो दावा करते हैं कि उनके इस्तेमाल से त्वचा को कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन हम किस किस पर यकीन करें? आप चाहें तो इन होममेड नेचुरल ब्लीच का इस्तेमाल करके चंद मिनटों में अपनी त्वचा पर निखार पा सकती हैं। पहला, नींबू और शहद का ब्लीच। एस्कॉर्बिक एसिड नींबू के रस में मौजूद विटामिन सी का एक रूप, एक नेचुरल स्किन ब्लीचिंग एजेंट है। ये आपके चेहरे के लिए सबसे अच्छा नेचुरल ब्लीचेस में से एक माना जाता है। ये मेलानिन को कम करने और त्वचा को हल्का करने में मदद करता है। विटामिन सी भी एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट्स है जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से लड़ सकता है, जिससे आपकी त्वचा यंग दिखती है। नींबू और शहद का ब्लीच पिंपल्स की स्थिति और त्वचा की सूजन को भी कम कर सकता है। ये ब्लीच बनाने के लिए एक पूरा नींबू निचोड़ें और उसमें शहद मिलाएं। 10 से 15 मिनट तक लगाएं और फिर धो लें। दूसरा, गोजी बेरी और कीवी का ब्लीच। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर गोजी बेरी अपने स्किन को निखारने की क्षमता के लिए जानी जाती है, जो स्किन को चमकदार बनाने में मददगार है। वे फ्री रेडिकल से होने वाले स्किन डैमेज से भी लड़ते हैं और आपके चेहरे पर फाइन लाइंस और रिंकल्स को कम करने में मददगार है। घर पर अपने चेहरे को ब्लीच करने के लिए गोजी बेरी और एक कीवी को ब्लेंड करें। त्वचा पर लगाने के 30 मिनट बाद फिर धो लें। तीसरा, आलू की ब्लीच। आलू के रस में हल्की ब्लीचिंग का क्षमता होता है जो डेली उपयोग से हाइपर पिगमेंटेशन और स्किन टोन को कम कर सकती है। ये विटामिन सी से भी भरपूर है जो कोलेजन को बढ़ाती है, पिंपल से लड़ने में मदद करता है और समय से पहले त्वचा की उम्र बढ़ने से रोकता है। इसे बनाने के लिए कच्चे आलू को छीलकर उसे अच्छे से कद्दूकस कर लें और उसका रस निकाल लें। इसे अपने चेहरे पर लगाएं और 15 मिनट बाद धो लें। आप आलू को छीलकर छोटे-छोटे टुकड़ों में काट भी सकते हैं और इसे अपने पूरे चेहरे पर स्क्रब कर सकते हैं। चौथा, पपाया या पाइनएप्पल का ब्लीच। पपाया और पाइनएप्पल दोनों में प्राकृतिक रूप से त्वचा को ब्लीच करने की क्षमता होती है। पपीते में पपेन एंजाइम होता है जो स्किन पिगमेंटेशन को कम कर सकता है और ये टायरोसिनेस को ब्लॉक करने की क्षमता के लिए जाना जाता है। पाइनएप्पल में मौजूद ब्रोमेलिन एक अच्छा एक्सफोलिएटर है जो आपकी त्वचा की टैन और डैमेज को हटाता है। आपके चेहरे को प्राकृतिक रूप से ब्लीच करने के लिए एक पपाया या पाइनएप्पल को मैश करके अपने चेहरे पर लगाएं। इसे 20 मिनट तक लगा रहने दें और फिर धो लें। पांचवा, ग्रेप सीड एक्सट्रैक्ट की ब्लीच। ग्रेप सीड एक शक्तिशाली पॉलीफेनोलिक एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है जिसे प्रोएंथोसाइनिडिन्स के नाम से जाना जाता है। ग्रेप सीड एक्सट्रैक्ट के डेली उपयोग से सन टैन और मेलानोजेनेसिस से बनने वाले अन्य प्रकार के पिगमेंटेशन को कम किया जा सकता है। ग्रेप सीड एक्सट्रैक्ट अक्सर ऑयल के रूप में उपलब्ध होता है। प्रोडक्ट को लगाने या किसी करियर ऑयल के साथ मिलाने से पहले स्किन सेंसिटिविटी को चेक कर लें। इसे आधे घंटे तक लगा रहने दें और फिर धो लें।
हमें उम्मीद है कि आपको प्राकृतिक चेहरे के ब्लीच की हमारी सूची उपयोगी लगेगी। सलाह सहित ये सामग्री केवल सामान्य जानकारी प्रदान करती है। ये किसी भी तरह से योग्य चिकित्सा राय का विकल्प नहीं है। अधिक जानकारी के लिए हमेशा किसी विशेषज्ञ या अपने चिकित्सक से परामर्श करें। नई स्किन केयर रूटीन शुरू करने से पहले अपने त्वचा विशेषज्ञ या डर्मेटोलॉजिस्ट से परामर्श लें या किसी भी ब्लीच को अपनी त्वचा पर लगाने से पहले पैच टेस्ट करें और एलर्जी की भी जांच करें।